Asslam o Alikum, कैसे हैं आप लोग भाई? आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा infinix hot 50 4g को। बेसिकली इस फोन का डिज़ाइन सिमिलर होने वाला है, लेकिन इस फोन की स्पेसिफिकेशन हमें चेंज देखने को मिलेगी as compare to infinix hot 50 5G जो इंडिया की मार्केट में लॉन्च किया गया है। खैर, इस वीडियो में डिस्कस करते हैं infinix hot 50 4g में क्या स्पेसिफिकेशन आने वाली है, प्राइस क्या होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट pakistan में कब लॉन्च होने वाला है, सारा कुछ आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूं। मेक श्योर आप लोगों ने वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम है Rehan, मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग कंटेंट बनाता रहता हूं, तो इसी बात पर आप लोग वीडियो को लाइक करके मोटिवेट कर सकते हैं। आप लोग का एक लाइक मुझे काफी ज़्यादा मोटिवेट करता है। शेयर कमेंट जरूरी है एंड फर्स्ट टाइम मुझे चैनल के ऊपर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे अनबॉक्सिंग आने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस कर लेते हैं डिस्प्ले को। बेसिकली ये 4G variant है तो भाई डिस्प्ले काफी अच्छा मिलने वाला है। 6.78 इंचेस के आईपीएस पैनल होगा, फुल एच डी प्लस की रेजोल्यूशन होगी, यानी कि 1080p की रेजोल्यूशन होगी, साथ में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, सेंटर पंच होल के साथ 8 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलने वाली है। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है कि भाई फुल एच डी के साथ आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड किया जा रहा है, वरना 5G वाला वेरिएंट जो है उसके अंदर तो 720p के साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड किया गया है। और ये Infinix की हॉट सीरीज का फोन है तो डेफिनेटली आईपीएस पैनल होगा। नोट सीरीज में एमोलेड पैनल होता है, जीरो सीरीज में कर्व एमोलेड पैनल होता है, और जो जीटी सीरीज है उसके अंदर तो भाई 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है एमोलेड पैनल के साथ। लेकिन इस वीडियो में मैं हॉट सीरीज की बात कर रहा हूँ। खैर डिज़ाइन को डिस्कस करते हैं। डिज़ाइन इस फोन का दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। सेम डिज़ाइन प्रोवाइड किया गया है जो इंडिया की मार्केट में लॉन्च किया गया है infinix hot 50 5G, वैसा ही डिज़ाइन infinix hot 50 4G का होने वाला है। ऑल्दो बैक प्लास्टिक की होगी, फ्रेम भी प्लास्टिक का होगा और इंटरेस्टिंग चीज़ ये फोन काफ़ी ज़्यादा स्लिम होने वाला है। IP54 की रेटिंग भी लेकर आता है। अब pakistan में जो 4G variant आएगा ये IP54 की रेटिंग लेकर आएगा या फिर नहीं, ये जब लॉन्च होगा then हम इसको इंशाल्लाह अनबॉक्सिंग भी करेंगे, कवर करेंगे, वहां पर मैं आप लोगों को ये चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। खैर बैक पर आपको 50 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरास का सेटअप मिलता है जो कि वर्टिकल शेप में आते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, सेकेंडरी 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है, थर्ड इनका कोई खलाई सेंसर है 0.08 मेगापिक्सल का। और आप लोग स्मार्टफोन के बैक कैमरे की हेल्प से मुझे उम्मीद है 2K में वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड्रॉइड वर्जन की बात करूँ तो ये phone out of the box Android 14 के साथ आएगा, साथ ही यहाँ पर Infinix का लेटेस्ट यूआई XOS 14 भी मिल जाएगा। यूआई एक्सपीरियंस हमेशा की तरह सेम रहने वाला है, बट एक चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, अपडेट का कोई आता पता नहीं है कि भाई Hot 50 4G या फिर Hot 50 सीरीज के अंदर कोई अपडेट मिलेगी एंड्रॉइड की या फिर कोई सिक्योरिटी अपडेट। वैसे सिक्योरिटी अपडेट तो हर फोन में आती है, लेकिन एंड्रॉइड की जो मेजर अपडेट हैं वो मिलेंगी या फिर नहीं, ये तो अभी कंफर्म नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि Hot 50 सीरीज में एंड्रॉइड की अपडेट नहीं आएंगी। अगर अपडेट आती है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं आती तो भाई एडजस्ट तो करना पड़ेगा।
इसके अलावा अगर मैं चिपसेट की बात करूँ तो भाई इंटरेस्टिंग चीज़ इस फोन के अंदर भी भाई मीडियाटेक हीलियो G100 होने वाला है जो 6 नैनोमीटर पर काम करता है, परफॉर्मेंस के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है। फॉर एग्जांपल ये फ़ोन मीडियाटेक हीलियो G100 के साथ आ जाता है तो प्राइस क्या होगी? तो भाई प्राइस का अगर मैं आइडिया दूं, अगर ये इसी चिपसेट के साथ आता है, इसी सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आता है, तो भाई इस स्मार्टफोन की जो प्राइस है वो 50,000 के लगभग होगी। नीचे भी हो सकती है थोड़ी सी और ऊपर भी हो सकती है, डिपेंड करता है कि भाई Infinix वाले स्मार्टफोन को किस प्राइस रेंज में लॉन्च करते हैं। मेमोरी वेरिएंट की बात करूँ तो भाई इस फोन में एक ही वेरिएंट होगा जिसमें आपको आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी की रोम प्रोवाइड की जाएगी। फर्स्ट में तो भाई एक ही वेरिएंट लॉन्च किया जाएगा, आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी रोम वाला वेरिएंट। अगर तो सेल जनरेट होती है तो वेल एंड गुड, अगर सेल जनरेट नहीं होती तो फिर भाई इनका लोअर वेरिएंट भी आएगा आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी या फिर छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी, इनमें से कोई लॉन्च किया जा सकता है ताकि भाई कॉस्ट कटिंग करके प्राइस कम की जा सके और हमारा फ़ोन सेल हो जाए। फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करूँ तो भाई इस फोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन भी मिल जाएगा। लास्ट में बात करते हैं बैटरी की, ये फोन आएगा 5000 thousand M H battery with type C connectivity, साथ में आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा। हो सकता है कि यहाँ पर आपको ज़्यादा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाए, लेकिन फिलहाल जो कंफर्मेशन आ रही है वो यही है कि इस फोन में 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट ही मिलेगा। वैसे यार एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, Infinix और टेक्नो के जितने भी फ़ोन आते हैं ना, इनका जो 33 वाट है ना वो ओप्पो वीवो के 18 वाट के बराबर काम करता है, इससे ज़्यादा काम नहीं करता। मेरे पास है ना टेक्नो स्पार्क 20 प्रो, बहुत लेट चार्ज होता है भाई, लिटरली लगता ही नहीं कि भाई 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है। बाकी आप लोगों ने इतना रोला डाला हुआ है टेक्नो स्पार्क 20 प्रो का, यार हमें review प्रोवाइड कर दो। जैसे ही मैंने review अपलोड करना है आप लोगों ने रिस्पॉन्स नहीं देना, वही कोई 500 हज़ार या फिर 1200 1500 पे जाके वीडियो ख़त्म हो जाएगी। तो अगर तो आप लोगों की तरफ से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो मैं फिर ही इसका review करूंगा और आज पता लग जाएगा कि आप कितने ज़्यादा कमेंट करते हैं, उस हिसाब से मैं फिर जज करूंगा कि इसका review करना चाहिए या फिर नहीं। वैसे मेरा इरादा तो है इसका review करूं, लेकिन अभी यार मैं कुछ और प्रॉब्लम में फंसा हुआ हूँ, तो आप लोगों की तरफ से काफ़ी ज़्यादा रोला डाला जा रहा है, तो यार थोड़ा सा टाइम दें, मैं अभी महीना भी नहीं हुआ यार इसको। लेकिन अगर आप लोगों ने ये फ़ोन लेना तो आप ले सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं है। एक्चुअल में जो प्रॉब्लम है वो आपको भी फेस करने को मिल सकती है, और जो आपको प्रॉब्लम आएंगी फ़ोन को लेने के बाद वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि मैं उसको हाईलाइट कर सकूं और टेक्नो वाले देखें तो वो इस चीज़ को अपग्रेड या इसको ऑप्टिमाइज़ कर सकें। लॉन्च डेट की बात करूँ तो भाई फिलहाल Infinix 0 40 4G Pakistan में लॉन्च किया जा रहा है। नेक्स्ट मंथ के स्टार्ट में ही Infinix का Hot 50 भी लॉन्च कर दिया जाएगा। जैसे ही आएगा इसकी अनबॉक्सिंग ज़रूर होगी इंशाल्लाह, तो मेक श्योर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। फर्दर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कमेंट में आप लोगों को रिप्लाई नहीं मिलता तो काइंडली Instagram पे आके फॉलो करके वहां पर मैसेज करें, मैं आप लोगों को 100% रिप्लाई करूंगा। सो उम्मीद करता हूँ गाइस आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो भाई वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, एक अच्छा सा कॉमेंट करो, सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।